नमस्कार दोस्तों, एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि पेट्रोलॉजी से संबंधित जितने भी हम लोग लेक्चर कर चुके हैं, तो पेट्रोलॉजी के संबंधित जितने भी हम लोग पढ़ चुके हैं अभी तक, उसके थोड़ा सा सारांश के बारे में भी जानेंगे। और एक क्वेश्चन रहेगा, जैसा कि आपको पता है कि ढाई मार्क्स के भी आपका पूछेगा एग्जाम में एंड फाइव मार्क्स के भी पूछेगा। तो उस सबको लेकर वन टू जितने भी मतलब कि उस क्वेश्चन से बनने वाले हैं, ऐसे तो एक पार्ट वन वीडियो मेरा बन चुका है जिसमें टोटल इलेवन क्वेश्चन है। आपकी वाले में बहुत कम क्वेश्चन है लेकिन एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छा है, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहेंगे। एंड ये वीडियो जो है हिंदी मीडियम वालों के लिए भी है और अंग्रेजी मीडियम वालों के लिए भी है, ठीक है, दोनों मीडियम वालों के लिए ये काम करेगा। पेट्रोलॉजी शैल विज्ञान के बारे में इससे अलग अगर कहीं से नहीं पूछने वाला है, जिसमें हमको पढ़ना है igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rock, तीनों के बारे में आग्नेय, अवसादी एंड कायांतरित, तीनों के बारे में हमको पढ़ लेना है, English medium and Hindi medium दोनों के लिए। तो इसमें एक चीज़ है कि वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, इसलिए हिंदी मीडियम वालों के लिए part one and English medium वालों के लिए पार्ट टू, ऐसे करके बन रहा है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं जल्दी से, आइए स्क्रीन पे एंड फटाफट से आप लोग पेन कॉपी लेकर बैठे रहेंगे एंड नोट्स करते चलेंगे, ओके।
तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पे एंड जो ये वीडियो है ज़्यादा समय आपको पास नहीं करना है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला है। ये वीडियो जो है आपका हिंदी मीडियम वालों के लिए परफेक्ट वीडियो है, हिंदी मीडियम वालों के लिए। लेकिन इंग्लिश मीडियम वालों से ये गुजारिश है कि थोड़ा सा आप क्या करोगे कि इस चीज़ को समझ पाओगे, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहेंगे। एंड हिंदी मीडियम वाले नोट्स करते चलेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले भी कर सकते हैं। मैं जिस प्रकार से बता रहा हूँ उस हिसाब से आप फॉलो तो करो पहले, उसके बाद अगर आपका एग्जाम अच्छा नहीं किया, रिजल्ट नहीं आया, उसके बाद हमसे बोलना, ठीक है। जितना बता रहा हूँ उतना ही कीजिए। आप लोग ना थोड़ा सा ये कर देते हैं कि मतलब हिंदी मीडियम वाले देखकर इसको इग्नोर कर देते हैं, तो उस तरीके से आप लोग मत किया कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि मोस्ट इम्पोर्टेंट एक नोट्स होने वाला है Class 12th geology के लिए, ठीक है। तो आइए सबसे पहला जो क्वेश्चन है हम इसमें बता दें आपको पहले कि फाइव मार्क्स वाले भी रहेंगे, ढाई मार्क्स वाले भी रहेंगे एंड वन मार्क्स वाले भी रहेंगे, मतलब तीनों टाइप के आपको क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद आप देखिए क्लियरली एकदम कि आ, देख सकते हैं यहाँ पे कि लिखा है चट्टान के बारे में विस्तार से वर्णन कीजिए, ठीक है, चट्टान के बारे में विस्तार से वर्णन कीजिए। ऐसे तो हम पार्ट वन जो वीडियो मेरा था उसमें हम चट्टान के बारे में ही स्टडी करवाए हैं, लेकिन इसका कोई अंदाज़ थोड़ा सा है ना अलग होने वाला है, थोड़ा सा बड़ा ये वीडियो होने वाला है। जैसा कि मैंने बताया था कि इस चैप्टर से जो है क्वेश्चन जो आपका पूछता है वो फिफ्टी परसेंट पूछता है। कितना पूछता है? फिफ्टी परसेंट चट्टानों से संबंधित ही होता है। लेकिन अभी इसमें और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, इसलिए हम इसके बारे में क्लियर पढ़ते चलते हैं। तो चट्टानों के बारे में विस्तार से स्टडी करने के बाद यहाँ पर एक चीज़ आ जाता है, पृथ्वी की ऊपरी परत या भूपटल से मिलने वाले पदार्थ, चाहे वे ग्रेनाइट तथा बालूका पत्थर की भांति कठोर प्रकृति के हों या रेत की भांति को रेत की भांति जैसे कोमल होता है ना, रेत एकदम कोमल सा प्यारा सा लगता है, तो उसे, या चौक एवं लाइमस्टोन की भांति हो, पर प्रवेश हो कि मतलब कोई चीज़ उसमें प्रवेश कर सकता हो, प्रवेश कर सकता हो, या स्लेट की भांति अप्रवेश हो, मीन्स शिला टाइप के हो कि उसमें कुछ भी प्रवेश ना करे। इनकी संरचना विभिन्न प्रकार के खनिजों से, खनिजों, खनिज तत्वों से मिलकर हुई है, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ों को दोस्तों हम लोग बोल सकते हैं चट्टान। क्या बोलेंगे? चट्टान हम लोग बोल सकते हैं, जिसमें ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। तो आप इसे नोट्स करते चलना फटाफट, एंड स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो, इसका नोट्स आपको नहीं मिलने वाला व्हाट्सएप पे भी, ठीक है। चट्टान कई बार एक ही खनिज द्वारा निर्मित होते हैं, लेकिन सामान्यतः चट्टान दो या दो से अधिक खनिजों का मिश्रण होता है। ये सब चट्टानों के बारे में स्टेप है कि चट्टान जो है खनिज, एक खनिज द्वारा ही निर्मित होते हैं। लाइक कि जैसे मान लीजिए एक बहुत बड़ा सा चट्टान आपके पास है, एक बहुत बड़ा सा चट्टान है, इसमें तो भैया ऑल खनिज मिलेंगे, मतलब जिन जिन से ये मिलकर बने होंगे। नेक्स्ट अभी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। अब समझिए कि एक छोटा सा अगर कोई पत्थर का टुकड़ा है तो इसमें एक खनिज भी तो पाया जा सकता है, इस प्रकार से, ठीक है। तो उसी का यहाँ पे जो सेकंड वाला जो था हमारे पास, सेकंड वाले में लिखा हुआ है कि चट्टान जो है कई बार एक ही खनिज द्वारा निर्मित होती है तथा चट्टान खनिज दो या दो से अधिक खनिजों का मिश्रण होता है। मतलब जो चट्टान बड़ा वाला होता है ना, उसकी बात कर रहे हैं। नेक्स्ट प्रीत, इसी का अगला स्टेप है और आंसर कैसे लिखना है वो चीज़ हम आपको बता रहे हैं कि आपको पैराग्राफ चेंज कर करके लिखना है तो और भी बेटर लगेगा। अगर इन सभी चीज़ों को अगर हम लाइन बाय लाइन ही लिखते हैं ना लगातार, तो देखने में आपको भी अच्छा नहीं लगता, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी की पपड़ी या मतलब परपट्टी जो ऊपर का भाग होता है ना, उसे भूपृष्ठ या परत का निर्माण लगभग 2000 खनिजों से मिलकर हुआ है। समझ में आ गया, 2000 खनिजों से मिलकर हुआ है, परंतु इनमें से कुछ ही तत्व इम्पोर्टेंट हैं। मुख्य रूप से केवल 20 खनिज ही भूपटल निर्माण की दृष्टि से महत्वपूर्ण माने जाते हैं। मतलब 2000 खनिजों से मिलकर जो है चट्टान बना हुआ है ऐसा तो माना जाता है, लेकिन 20 खनिज ही भूपटल निर्माण की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। ये जो आपका प्रश्न है 5 मार्क्स का, ये क्वेश्चन है 5 मार्क्स का, ठीक है। तो इस टाइप के ये पूछ सकता है, तो आपको ऐसे ही जवाब देना होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं कि भूपटल के सभी कठोर एवं मुलायम पदार्थ चट्टान कहलाते हैं। मतलब भूपटल, भूपटल जो होता है प्रॉपर्टी, उसके जितने भी कठोर एवं मुलायम पदार्थ हैं चट्टान कहलाते हैं। जैसे बालू की रेत की अगर बात करें, बालू रेत वो सब कुछ आ गया, मिट्टी, अर्थात भूपटल के वे सभी पदार्थ जो खनिज नहीं हैं उसे क्या कहेंगे? चट्टान कहेंगे। खनिज नहीं है लेकिन उनमें मिश्रण तो है ना, तो उसे क्या बोलेंगे? चट्टान बोल सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यह ग्रेनाइट के समान कठोर हो सकती है और मिट्टी के समान मुलायम भी हो सकती है। ये जो है एक पत्थर ऐसा भी हो सकता है कि ग्रेनाइट के जैसा जो कठोर भी हो सकता है और मिट्टी के समान मुलायम भी हो सकता है। तो अगर आपसे एक चीज़ हम पूछें, ठीक है ना, समझिएगा ध्यान से, बहुत अच्छा टॉपिक है।
कि भैया जो मिट्टी जो बनता है, ठीक है ना, तो मिट्टी का निर्माण कैसे होता है। तो सेलों में मान लीजिए एक बड़ा सा सेल है, तो इसमें तो आपको पता होगा अपरदन तथा अपक्षय दोनों की क्रियाएं होती है। तो अपक्षय, विदरिंग, इरोजन, ये सभी प्रक्रियाएं लास्ट में इतना टूटेगा, इतना टूटेगा कि वह जो है सेडिमेंट्री बन जाता है, मतलब अवसादी चट्टान बन जाता है। आप सभी लोग लेक्चरर वीडियो देख लेंगे, सेडिमेंट्री रॉक्स बन गया। अब जो सेडिमेंट्री रॉक्स बना तो उसका लेयर बनेगा तब ना जाकर कायांतरित चट्टान बनेगा। तो अगर उस जो सेडिमेंट्री मीन्स क्या समझ रहे हैं आपकी सैंड, छोटा छोटा टुकड़ा सैंड, तो अगर जो छोटा छोटा टुकड़ा बालू वाला कण है तो वो बालू एक जगह जमा ना होकर के अलग अलग जगहों पे भटक गया तो वो क्या हो जाएगा, एक समय बाद इतना रगड़ा जाएगा, इतना उसमें घर्षण फ्रिक्शन हो जाएगा कि वह एक समय बाद मिट्टी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, मिट्टी। तो इस प्रकार की चीज़ चीज़ें थी, इस प्रकार से आपको कंप्लीट करना है। तो मिट्टी की मिट्टी को भी हम लोग एक प्रकार से सेल ही बोलेंगे। दूसरे शब्दों में हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं कि पृथ्वी की सतह के कठोर भाग को चट्टान या सेल कह सकते हैं और पृथ्वी की बाहर की परत को संरचना के मूलभूत इकाई बोलते हैं। कि जो पृथ्वी के कठोर भाग है, ठीक है, तो उसे तो हम लोग सेल बोलबे करते हैं, ऐसे तो पता ही होगा। लेकिन जो बाहर का जो चीज़ें बनती है उसको हम लोग बोलते हैं कि पृथ्वी का बाहरी परत जो है ना संरचना मूलभूत इकाई होती है कौन, सेल, लाइक मिट्टी, ये सब चीज़, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्तों सेकंड नंबर क्वेश्चन की ओर। ये बहुत ही ईजी है, हमने पार्ट वन वीडियो में भी लिखा हुआ है। तो अब क्वेश्चन आपका हो सकता है कि इसमें क्यों लिखे हैं, तो भैया इसका रिवीजन करना है ना, सबसे ज़्यादा रिवीजन मैटर करता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। चट्टान कितने प्रकार के होते हैं, how many types of rocks, ठीक है। तो जिस प्रकार से चट्टानों की उत्पत्ति होती, तो उत्पत्ति के आधार पर इसे थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहले को बोलते हैं आग्नेय चट्टान, जिसको इंग्लिश में इग्नियस रॉक बोलते हैं। सेकंड को अवसादी बोलते हैं, इसको सेडिमेंट्री बोल देते हैं। कायांतरित, कायांतरित को मेटामॉर्फिक कहते हैं, ठीक है, कंप्लीट। लाइक आगे बढ़ते हैं, इसी प्रकार से क्वेश्चन है हमारे पास कि तीसरा चट्टान है, चट्टानों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो हम सब जानते हैं दोस्तों कि पृथ्वी शुरू में आग की एक गोला थी, समय के साथ ठंडी हुई, जिसे प्रकृति का निर्माण हुआ। नहीं समझ में आया ना, कोई बात नहीं, पहले हम समझा ही लेते हैं, उसके बाद ही हम पढ़ाएंगे आगे। मान लीजिए आपके पास एक दहकता हुआ आग है इस प्रकार से, ठीक है, क्या है, आग है, आग। यही आग को अगर हम ठंडा करेंगे, क्या करेंगे, ठंडा करेंगे, तो इसी आग को अगर दोस्तों हम लोग ठंडा करते हैं, ठंडा, तो क्या बनेगा, आग को ठंडा करेंगे तो थोड़ा सा द्रव रूप में आएगा और द्रव रूप से हम लोग उसको ठोस अवस्था में ला सकते हैं। तो पृथ्वी जो है, जो पृथ्वी जो है एक प्रकार का, अभी जो था स्टार्टिंग में जो ये पृथ्वी जो ग्रह था एक प्रकार के आग का गोला था, उसके बाद ये द्रव रूप में आया, उसके बाद एक ठोस रूप में आएगा। एक समय ऐसा आएगा कि अभी फूटेगा और पृथ्वी का एक समय बाद अंत भी हो जाएगा, लेकिन उसमें मिलियन ऑफ ईयर्स लग सकते हैं, ठीक है।
ठोस, ठोस में तो आया, इस प्रकार से शैलों का निर्माण हुआ। अब बात है कि खनिज इतने सारे कहाँ से आए, तो मान लीजिए ठोस हमारा धरती का निर्माण तो हो गया, लेकिन अब मैटर यहाँ पे ये है कि ठोस तो बना, तो आपको पता होगा जीवाश्म का आपने नाम सुना होगा। तो जब जीवाश्म की जहाँ पे बात आती है ना, तो जीवाश्म में आपको ये चीज़ थोड़ा सा समझना होगा कि जीवाश्म की बात आती है तो जीवाश्म बनता कैसे है, लाखों साल लगते हैं, कैसे बने, तो पृथ्वी के उथल पुथल के चलते ये बनते हैं जीवाश्म। उसी प्रकार से आपका सेल का भी निर्माण हुआ, ठीक है। तो ये चीज़ जो है इसी को यहाँ पे लिखा हुआ है, ध्यान से आप देखोगे तो कि समय के साथ ठंडी हुई, प्रकृति के निर्माण हुआ, इसी निर्माण में पृथ्वी में कई जगहों पर टूट फूट होने लगी और उथल पुथल होने लगी, उसी के परिणाम स्वरूप चट्टानों का निर्माण हुआ। ऐसे तो पृथ्वी के भूगर्भ में कई तरह के खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, लेकिन कुछ मुख्य तत्व ऐसे होते हैं जो चट्टान बनाने में उपयोगी होते हैं। मतलब अब जो है यहाँ पे हमको थोड़े थोड़े एलिमेंट्स के बारे में भी जानना होगा, कौन कौन से एलिमेंट्स जो हैं जो कि रॉक्स बनाने में हमारी मदद करते हैं, उनका कुछ नाम अभी दोस्तों हम नीचे देखने वाले हैं। देखिए यहाँ पे ऐसे तो विभिन्न प्रकार के तत्व मिलकर चट्टानों का निर्माण करते हैं, मतलब फॉर्मेशन ऑफ रॉक करते हैं, परंतु आठ मुख्य एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनमें से लगभग अंठानवे प्रतिशत चट्टानों का निर्माण हो जाता है। मतलब एक बड़ा सा चट्टान बनाने के लिए हंड्रेड परसेंट में अंठानवे परसेंट इन आठ तत्वों से ही मिलकर चट्टान बनता है। तो आइए इन तत्वों के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो ये तत्व आते हैं दोस्तों आपके नंबर वन पे जो है ऑक्सीजन, इसका जो परसेंटेज है फोर्टी सेवन परसेंट है, ठीक है। नेक्स्ट की अगर बात करें अगला, तो अगला आप सिलिकॉन देख सकते हैं एस आई, इसका है ट्वेंटी एट परसेंट, ठीक है। एल्यूमिनियम है, इसका है ओनली एट परसेंट, ठीक है। लोहा है, इसका five percent, calcium, sodium, potassium, magnesium, इस प्रकार से तत्वों का नाम है, आप नोट कर लोगे एंड याद कर लोगे, ठीक है। यद्यपि जो क्रस्ट है, जिसको क्रस्ट को ही ऊपर का भूपर्पटी कहा जाता है, तो खनिजों की संख्या तो हजारों लाखों में होती है, जैसा कि अभी निष्कासन भी हो रहा है, जिसको जीवाश्म अवशेष भी हम लोग सब कुछ बोलते हैं, परंतु मात्र छः खनिज खनिज ही ऐसे हैं जो प्रधान रूप से एक सेल में पाए जाते हैं। तो ये खनिज हो जाते हैं, पहला फेल्सपार, नंबर टू क्वार्ट्ज, पायरोसिस, ठीक है, एम्फीबोल्स, अभ्रक तथा ओलिविन। इसे आप नोट्स कर लोगे। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आगे। चट्टानों का निर्माण करने वाले खनिजों में सिलिकेट का नंबर वन पे स्थान होता है, ऑक्साइड कार्बोनेट क्रमशः इसके बाद आता है। मतलब पहले नंबर पे सिलिकेट, नंबर टू पे ऑक्साइड, नंबर थ्री पे कार्बोनेट, ऐसे करके आते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से क्लियर होते हैं दोस्तों। अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा types of rocks in Hindi. चट्टानों के प्रकार के बारे में बहुत ही ईजी है। सामान्य दृष्टि से अगर देखा जाए तो चट्टानें तीन प्रकार की होती है, जैसा कि अभी आपने ऊपर भी देखा हुआ था। पहले को बोलते हैं आग्नेय चट्टानें, जिसको इग्नियस रॉक्स कहते हैं, इंग्लिश में। उसके बाद देखिएगा, इन चट्टानों को हम लोग प्राथमिक चट्टान कहते हैं क्योंकि इन चट्टानों का निर्माण सीधे या परोक्ष रूप से आग्नेय चट्टानों से ही होता है। एंड आग्नेय चट्टान को प्राथमिक इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पृथ्वी पर सबसे पहले जो है इनका निर्माण हुआ था। ठीक है, कैसे हुआ था अभी आप देख सकते हैं कि पृथ्वी पर सबसे पहले क्यों हुआ कि जब पृथ्वी पर उथल पुथल हुआ तो ज्वालामुखी फटा, इसके साथ जो मैग्मा और लावा जो निकला, मैग्मा लावा के बारे में आप अच्छे से जान रहे हैं। मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ कि जो आपका जो लेक्चर वीडियो है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है, आप लिंक पर टैप करो एंड जाकर देखो वीडियो को। जमने से होता है, मतलब कि जो ज्वालामुखी फटा तो उससे मैग्मा निकला, लावा ठंडा हुआ, इसके जमने से तो बन गया, इसलिए इनको आग्नेय शैल भी कहते हैं। आग्नेय यही है, आग्नेय आग से ही बना हुआ। आग्नेय का तात्पर्य जहाँ ज्वालामुखी उद्गार होता है, आग्नेय का तात्पर्य कहाँ है, ज्वालामुखी के उद्गार से है। इन चट्टानों में परतें नहीं होती है, कोई भी परत इसमें ना होता है, ठीक है, एकदम कठोर होगा, ना ही कोई जीवाश्म होगा। जीवाश्म का एग्जाम्पल आपको पता है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस होता है, तो ये सब कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। इस प्रकार से आप इसे नोट्स करते चलेंगे, क्लियर कंप्यूटराइज है। नेक्स्ट कि यह चट्टानें धात्विक खनिजों से पूर्ण होती है, जैसे कि लोहा, सोना, चांदी, निकिल, तांबा इत्यादि सब पाए जाएंगे इसमें। नेक्स्ट है भौतिक व यांत्रिक अपक्षय इन चट्टानों का सर्वाधिक होता है, मतलब कि जो भौतिक व यांत्रिक अपक्षय है इन चट्टानों में सर्वाधिक होता है। अब समझिएगा कि भौतिक ही क्यों होता है, कि जैसे अभी आपने पढ़ा कि जो आग्नेय जो सेल होते हैं ओनली हार्ड एकदम होते हैं, और इतने हार्ड होते हैं कि ये मतलब कि प्रविश्य अप्रविश्य दोनों पाए जाते हैं। तो हार्ड जब हुए तो आप थोड़ा सा सेंस लगाइए अपना यहाँ पे, हार्ड जब हुए तो क्या रासायनिक प्रोसेस द्वारा जब इसका अपक्षय होगा मीन्स टूटेगा, तो क्या रासायनिक सूर्य के प्रकाश से पानी द्वारा तोड़ लीजिएगा क्या? नो। तो इसको हम लोग क्रेशर जो मशीन होता है ना, जो जहाँ से गिट्टी बनता है ये सब, तो ये सब जो होते हैं मशीनों द्वारा तोड़ा जाता है, तो उसी को यहाँ पे लिखा है भौतिक विधियों द्वारा, ठीक है। क्या लिखा है? भौतिक विधियों द्वारा, मतलब भौतिक और यांत्रिक अपक्षय इन चट्टानों का सर्वाधिक होता है, जबकि रासायनिक अपक्षय इन चट्टानों में कम होता है। मतलब रासायनिक करने का जगह ही नहीं है ना, मतलब समय लगेगा बहुत ज़्यादा। किंतु क्रस्ट का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग, मतलब कि जो पृथ्वी का जो लेयर होता है ऊपर वाला जो भाग है, नब्बे परसेंट भाग आग्नेय शैल से मिलकर बना हुआ है, इसीलिए इतना कठोर हम लोग मानते हैं पृथ्वी को। इस चट्टानों में क्रिस्टल पाए जाते हैं, क्रिस्टल मीन्स इसका एक निश्चित संरचना होता है, ठीक है। नेक्स्ट, आग से बनी चट्टानें यानी ज्वालामुखी से निकला लावा, मैग्मा, धूल एवं कणों को ठंडा होने पर जो चट्टानें बनाती है उसे हम लोग आग्नेय शैल कहते हैं। ये करेक्ट मतलब आपका मतलब कि ये हो, ये हो जाता है, डेफिनेशन हो जाता है, इसीलिए इसे प्राथमिक या मात शैल भी कहा जाता है। इन परतों में जीवाश्म नहीं होता है क्योंकि जगह ही नहीं है ना। नेक्स्ट, लोहा, सोना, निकिल, जस्ता जैसे प्रमुख खनिज इन चट्टानों में पाए जाते हैं। यह चट्टानें आर्थिक रूप से संपन्न होती है, मतलब ये आर्थिक इकोनॉमिकली तरीके से बहुत अच्छी होती है। इसके बारे में हम लोग इकोनॉमिकल जियोलॉजी में भी पढ़ चुके हैं। आग्नेय शैलों का एग्जाम्पल की अगर बात करें दोस्तों तो ग्रेनाइट हो जाता है, बेसाल्ट हो जाता है, पेगमाटाइट हो जाता है। ये सब चीज़ें आपको याद करनी पड़ेगी। इसके बाद जो सड़क हम लोग बनाते हैं तो बिटुमिन्स उसका उपयोग करते हैं, जिसको हम लोग कोल नहीं कहते हैं, ब्लैक ब्लैक, वो कोल, तो वो कोल नहीं होता है, ओरिजिनल में वो बिटुमिन होता है, ठीक है, बिटुमिन्स होता है। नेक्स्ट, आग्नेय शैलों के प्रकारों को लिखिए। तो स्थिति एवं संरचना के अनुसार आग्नेय शैल दो प्रकार की होती है। पहले को अंतर्निर्मित आग्नेय शैल बोलते हैं, उसके बाद बाहर वाला आग्नेय शैल, मतलब कि intrusive igneous rock, extrusive igneous rocks, दो दो यहाँ पे रॉक्स आ जाते हैं। अब इसके बारे में अंतर्निर्मित में कि जो जो है पृथ्वी के अंदर में जो चट्टानें बनी उसको हम लोग अंतर्निर्मित बोल देंगे, मतलब इंट्रसिव इग्नियस रॉक्स बोल देंगे। और जो पृथ्वी के ऊपर में बड़े-बड़े जो चट्टानें हैं उसको हम लोग एक्सटर्नल बोल देंगे, मतलब कि एक्सट्रसिव इग्नियस रॉक्स बोल देंगे, ठीक है। तो इसका डिफिनेशन आप अपने से सेंस लगाकर लिख सकते हैं, इसके बारे में हमने नहीं अब यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं किया है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगला अवसादी चट्टान की ओर, जो कि उसको इंग्लिश में सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं। इन चट्टानों का विस्तार सतह पर सबसे ज़्यादा होता है और इनका निर्माण अवसादों की सतह पर जमा होने से होता है, ठीक है। मतलब संबंध तो है ही है, आप सभी जानते हैं, इसमें परतें पाई जाती है, लेकिन अवसादी जो होता है ना क्रिस्टल का भाव होता है, क्योंकि अत्यंत इनका स्मॉलेस्ट मतलब यूनिट होते हैं, बहुत छोटे-छोटे कण होते हैं, इसलिए इसमें जीवाश्म पाया जाता है, जैसे कोयला, पेट्रोलियम, गैस, इस, इस मतलब इसी से संबंधित होते हैं, सेडिमेंट्री से ही। अगला, अवसादी शैलों में अत्यधिक खनिज पाए जाते हैं और अवसादी चट्टानें मृदा के निर्माण के लिए सबसे महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाती है, क्योंकि अभी बताया था कि जब अलग-अलग हो जाएगा तो ये मिट्टी में मिल जाएगा, ऐसे तो मिट्टी का निर्माण भी होता है। अवसादी चट्टानों का निर्माण आग्नेय शैलों से ही होता है, एकदम एग्जैक्ट आपको आंसर मिल रहा है। जब आग्नेय चट्टानें हवा और पानी की वजह से दूर जाकर जमने लगती है, ठीक है, मतलब कि एक ही जगह पे सब जा जाकर छोटे-छोटे कण जो है जमा हो गए तो एक लेयर बन जाएगा, लेयर, तो लेयर वाला चट्टान कहलाएगा। तो उन चट्टानों का निर्माण होता है, वैसे अवसादी चट्टान बन जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं आग्नेय शैलों से बनने के कारण ही इन चट्टानों को अवसादी चट्टान भी कहते हैं। आग्नेय से अगर बना हुआ चट्टान है तो उसे हम लोग अवसादी बोलते हैं, सेडिमेंट्री। आग्नेय चट्टानों के परत दर परत जमने से अवसादी चट्टानें बनती है, लेकिन इस अवसादी चट्टानों को परतदार चट्टान कहने लगते हैं हम। क्या बोलते हैं फिर हम लोग लेयर बाय लेयर वाला चट्टान कहते हैं, परतदार कहते हैं, ऐसे वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं यहाँ पे कि इन चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं, खनिज, तेल, सेल, गैस आदि पाया जाता है इन चट्टानों में। अवसादी चट्टान को एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, बलुआ पत्थर, डोलोमाइट, लिग्नाइट, चूना पत्थर इत्यादि सब आ जाता है। समझ में आ गया। अवसादों की सतह पर जमा होना निम्न तीन क्रियाओं से संबंधित है। पहला यांत्रिक, जैविक एंड एक आ जाता है रासायनिक। तो रासायनिक को पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। रासायनिक में क्या होता है कि रासायनिक प्रोसेस में ही ये दोनों आ जाते हैं। पहला है यांत्रिक प्रक्रिया। इस प्रक्रिया में अवसादों पर जमाव या निक्षेपण नदियों, नहरों, पवनों और समुद्री धाराओं और तरंगों से होता है। उदाहरण बलुका पत्थर हो गया जिसको सैंडस्टोन कहते हैं, क्ले मीन्स होता है चैका मिट्टी, उसके बाद सेल मतलब इसको इंग्लिश में रॉक लिख देना यहाँ पे, लोएस मतलब होता है लोएस। उसके बाद बायोटिक प्रोसेस में चलो तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि मृत पौधों एवं जंतुओं के जैविक पदार्थों के जैविक अपघटन से निक्षेपण होता है। उदाहरण में पीट हो गया, कोयला हो गया, मूंग की चट्टान हो गया, मतलब उस टाइप की दिखने वाला। नेक्स्ट रासायनिक प्रक्रिया क्या है, तो इन अवसादों का निक्षेपण जलाशयों के तली पर हुआ तो ये अवसाद जल में घुलनशील हो जाते हैं और समय के साथ जल के भीतर निक्षेपित हो जाते हैं, जैसे जिप्सम, रॉक सॉल्ट उसको कहते हैं, ठीक है, ये सब चीज़। अगला चीज़ है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट कायांतरित शैल, जिसको इंग्लिश में मेटामॉर्फिक रॉक कहते हैं। इसका निर्माण देखिए कैसे होता है। आग्नेय एवं अवसादी चट्टानों में ताप और दाब के प्रभाव के कारण होने वाले परिवर्तनों से इसका हो जाता है, ताप दाब के प्रभाव। इसके प्रभाव में आग्नेय चट्टानों के एवं अवसादी चट्टानों के भौतिक एवं रासायनिक गुण दोनों परिवर्तित हो जाते हैं। इसका, इसको अगला नाम है रूपांतरित शैल भी इसे कह सकते हैं, परतदार भी कहते हैं क्योंकि इसमें परत होता है। तो ये चीज़ आप उस क्वेश्चन जब आपको मिलेगा आपके सामने तब उस हिसाब से आप वहाँ पे समझना। आग, दाब एवं रासायनिक क्रिया के कारण, ठीक है, अवसादी चट्टानों का रूप बदल दिया जाता है, इसलिए इसे रूपांतरित या कायांतरित शैलों का निर्माण हो जाता है। अर्थात जब पर्यावरण में परिवर्तन होता है तो चट्टानों में टूट फूट व रासायनिक क्रिया होती है, जिस कारण से उनका आकार एवं रूप बदल जाता है, इसलिए इसे कायांतरित शैलों का निर्माण होता है। ये चट्टानें जो है दो प्रकार की होती है। पहला जो होता है आग्नेय से कायांतरित चट्टान बनते हैं, लाइक जैसे कि ग्रेनाइट की अगर बात कर देते हैं तो वो डायरेक्ट आग्नेय से कायांतरित बन जाता है। उसके बाद एक बेसाल्ट आ गया, ठीक है, दो आपके पास एग्जाम्पल है। अगला है कि अवसादी से कायांतरित चट्टानें, मतलब बलुआ पत्थर से कायांतरित होगा, चूना पत्थर से संगमरमर बनना, ये हो जाता है अवसादी से कायांतरित बनना। नेक्स्ट कि सबसे पुरानी चट्टान कौन सी है, बहुत ही थोड़ा सा वीडियो थोड़ा लंबा है तो आपको उसको इग्नोर करना है, आपको पढ़ने से मतलब है। पृथ्वी की परत चट्टानों से बनी है, चट्टान प्राकृतिक रूप से मिलकर बनी होती है जिसे खनिज कहा जाता है। प्रथम को आग्नेय शैल, जो कि सबसे पुरानी चट्टान की अगर बात करें तो हमारा यही आ जाता है, आग्नेय शैल ही आता है, सबसे पुरानी है, ठीक है। ये पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद सबसे पहले इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ, इसलिए इन्हें प्राथमिक शैल भी कहा जाता है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट कि आग्नेय शैलों का निर्माण ज्वालामुखी के निकलने या मैग्मा के ठंडा होने से होता है, ये चीज़ आपको पहले से ही पता है ऑलरेडी। आग्नेय शैलों, आग्नेय शैलों में परत लेयर्स नहीं पाई जाती है, क्योंकि इन चट्टानों का निर्माण ज्वालामुखी के निकलने वाले मैग्मा से होता है, इसलिए ये चट्टानें जो हैं ज्वालामुखी क्षेत्रों में अधिक पाई जाती है। आग्नेय चट्टानों में धात्विक खनिज मेटालिक मिनरल्स अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। आग्नेय शैलों में जीवाश्म फॉसिल्स नहीं पाए जाते हैं। उदाहरण जैसे ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट हो गया, गैब्रो हो गया, डायोराइट हो गया, पैगमाटाइट्स हो गया, साइनाइट हो गया, ये सब चीज़, ठीक है, एग्जाम्पल। सबसे अब देखिएगा ऑब्जेक्टिव आ गया यहाँ पे कि सबसे कठोर चट्टान कौन सा है, तो आग्नेय। आग्नेय शैल कितने प्रकार के होते हैं, तो प्लूटोनिक, ठीक है, ह्यूपेबिल ह्यूपे बीसल्स चट्टान, वैल्केनिक रॉक मतलब ज्वालामुखी इसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि भारत में कितने प्रकार की चट्टानें पाई जाती है, तो आर्कियन क्रम की चट्टानें, दक्कन ट्रैप, कुड़ा कुड़प्पा क्रम की चट्टानें, कुड़, कुड़प्पा ही है, कुड़प्पा, हड़प्पा मत लिख देना यहाँ पे। विंध्यन क्रम की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानें, ये सब चीज़ आपको कंप्लीट करनी है। उसके बाद उसी में एक आ जाता है गोंडवाना क्रम जो कि झारखंड में होता है, जमशेदपुर की तरफ। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव में कि अवसादी सेल का दूसरा नाम क्या है, तो उसको सेडिमेंट्री बोलते हैं। अवसादी को ही हम लोग एक तरीके से रूपांतरित भी बोल सकते हैं या तो परतदार भी बोल सकते हैं, दोनों। तो सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है उसको हम लोग रूपांतरित ही बोले तो अच्छा रहेगा। भारत में सबसे पुरानी चट्टान कौन सी है, तो आग्नेय चट्टान है, ये सबसे कठोर होता है एंड इसी को एक और बोलते हैं जिसको प्राथमिक चट्टान कहते हैं, मतलब प्राथमिक सेल कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, भारत की नवीनतम चट्टान कौन सी है, नवीनतम गोंडवाना की है जो कि अभी फिलहाल झारखंड में है। अवसादी सेल का उदाहरण क्या क्या हो सकता है, मीन्स अवसादी मीन्स बालू वाला आकार का, कोयला, बॉक्साइट, लेटेराइट मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी होता है, नमक, जिप्सम, फास्फेट, मैग्नेसाइट, सीमेंट का अयस्क, चूना पत्थर इत्यादि, ये सब क्या है, अवसादी सेल के एग्जाम्पल हो जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं आगे संगमरमर में। तो संगमरमर आप देख सकते हैं यहाँ पे संगमरमर कौन सा सेल है, तो ये हो जाता है आपका कायांतरित सेल, ठीक है, संगमरमर कायांतरित सेल, इसी को हम लोग कायांतरित को बोल सकते हैं कि परतदार भी एक तरीके से होता है ये। कोयला कौन सी चट्टान में पाया जाता है, मतलब ऐसा है कि कौन से नदी के निक्षेप है वहाँ पे ये सब पाया जाता है, तो महानदी हो गया, दामोदर, गोदावरी नदी इत्यादि की बेसिन में जो है ना ये अवसादी सेल में कोयला पाया जाता है, कोयला की बात है। इसके बाद दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे आप हमें हमेशा कोई ना कोई अपडेट जो है आप हमसे पूछ सकते हैं। Follow me on Instagram A M T dot K U M A R dot three five one, contact है nine six nine three two nine eight six zero one. Only WhatsApp available है, इस पर कॉल किसी भी प्रकार से अवेलेबल नहीं है, ठीक है, व्हाट्सएप। तो इस प्रकार से आपका हिंदी होता है ख़त्म। एंड अब जो है इसका नोट्स हम नहीं देने वाले हैं, इसका नोट्स आप वीडियो को पॉज कर करके रोक लोगे, ठीक है। एंड इंग्लिश मीडियम वालों के लिए वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है, तो आप जाइए एंड आपको कैसे प्राप्त करना है उसका भी हम बताते हैं कि आपको वीडियो के कहीं पर एक लोगो दिख रहा होगा ग्रीन कलर का, उस लोगो पे आपको टैप करना है। क्या करना है, टैप करो। इस पर टैप करो तो ऊपर में आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा। ऊपर में होम स्क्रीन मान लीजिए ऊपर होता है ना, तो इधर आपको होम मिल जाएगा। होम में आपको नहीं क्लिक करना है, होम में नहीं जाना। इधर आपको वीडियो मिल जाएगा, वीडियो पे भी मत जाना, ठीक है। आप जाना वीडियो के बाद प्लेलिस्ट मिलता है, क्या मिलता है, प्लेलिस्ट पे जाना। ऊपर में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा Class 12th geology, ठीक है, सेशन वो सत्र लिखा होगा 2022-23, उस पर आप क्लिक करोगे, नंबर 1 2 3 ऐसे कर करके वीडियो आप सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा हम लोग पढ़ चुके हैं। आई होप दैट आप इसे नोट्स कर लेंगे। लेकिन एक चीज़ एक और, एक और अपडेट है कि वीडियो जो है ना थोड़ा सा लेट हो रहा है, इसके पीछे रीज़न है कि अभी जो फिलहाल दशहरा पूजा चल रहा है तो इसमें जो बैकग्राउंड जो साउंड है बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम वीडियोज़ को शूट करते हैं, बना रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में न्यू लेक्चरर के साथ एंड न्यू एनर्जी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।